Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट्स, आज जो हमारा मेजरमेंट ऑफ central tendency है, आज की क्लास में जो हम टॉपिक करने वाले हैं कुछ अदर पार्टीशंस के, अदर पार्टीशंस में बेसिकली तीन चीज़ों को पढ़ेंगे हम, क्वार्टाइल, डेसाइल और परसेंटाइल। तो सबसे पहले आज की क्लास में हम क्वार्टाइल पे फोकस करेंगे। क्वार्टाइल को कंप्लीट करने के बाद मैं डिसाइल पर आऊँगा, उसके बाद फिर मैं परसेंटाइल पर आऊँगा। तो चलिए आज की क्लास में हम फोकस पूरी तरीके से अपना क्वार्टाइल पे करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है आपका कि सर क्वार्टाइल्स क्या है। तो पहला क्वेश्चन आपका यही है कि बच्चे कि सर बताइए जरा quartiles क्या है। तो जरा इस बात को समझते हैं हम। हाँ जी, तो आइए पहले इसको समझिए आप कि quartiles क्या है। quartiles, हाँ जी बच्चे, तो quartiles क्या होता है बेसिकली, अगर मैं आपको एक इमेज के थ्रू समझाने की कोशिश करूं तो पहले समझिए। कोई एक आ, जैसे ये है आपके पास में, ठीक है बच्चे, और इसके अगर मैं बात करता हूं, इसके चार इक्वल पार्ट में इसको डिवाइड कर देता हूं मैं। तो इसमें क्या है, ये आपका जो है इसी को हम क्या बोलेंगे, क्वार्टाइल। अगर ये पहला तो फर्स्ट क्वार्टाइल, इसको हम बोलेंगे दूसरा क्वार्टाइल, इसी तरीके से थर्ड क्वार्टाइल एंड इसके तरीके से फोर्थ क्वार्टाइल। तो ये क्या है, ये आपका एक क्वार्टाइल है। तो क्वार्टाइल इसी को कहते हैं हम, इनको हम क्वार्टाइल कहते हैं। क्लियर है? अब आइए जरा एक, एक चीज और हम समझते हैं यहाँ पर कि क्वार्टाइल का बेसिकली मतलब क्या है। एक सीरीज लेता हूं मैं, एक इंडिविजुअल सीरीज ही ले रहा हूं।
एक सीरीज लिया मैंने बच्चे, तो इस सीरीज में अगर आप देखेंगे तो इस सीरीज को जो है चार इक्वल पार्ट में अगर आप डिवाइड करते हैं, सीरीज को चार इक्वल पार्ट में डिवाइड अगर आप करेंगे, एक पार्ट ये रहा, दो पार्ट, तीन पार्ट और चार पार्ट, चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया सीरीज को मैंने, ठीक है। तो जो फर्स्ट पार्ट मैंने डिवाइड करा, तो फर्स्ट पार्ट में जो फर्स्ट पार्ट का जो आपका नंबर है ये आपका क्वार्टाइल है क्यू वन, और जो सेकंड पार्ट का आपके पास में है ये भी है मेरे पास में क्या है, चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने को क्वार्टर कहते हैं। चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने को क्या बोलते हैं, क्वार्टर बोलते हैं। एक आपके दो और तीन और चार, बात समझ गए। तो एक क्वार्टर आपका ये हो गया, एक क्वार्टर आपका ये हो गया, एक क्वार्टर आपका ये हो गया, एक क्वार्टर आपका ये हो गया। तो किसी भी सीरीज को चार बराबर भागों में बांट देना तो चार क्वार्टर, मैक्सिमम चार क्वार्टर ही हो सकते हैं, क्योंकि कंप्लीट फिर क्या बन जाता है, वो एक बन जाता है। बेसिकली आप एक क्वार्टर को पच्चीस परसेंट भी बोल सकते हो। तो किसी भी सीरीज को चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना क्वार्टर होता है। अब क्या होता है, फर्स्ट क्वार्टाइल क्या होगा बच्चे, जैसे कि आपका जो मीडियन है ना, मीडियन क्या होता है, किसी सीरीज का बीच वाला नंबर जो पूरी सीरीज को रिप्रेजेंट करता है, है ना। इसी तरीके से क्वार्टाइल वन क्या होता है, क्वार्टाइल वन क्या होता है, क्वार्टाइल वन का मतलब बच्चे ये होता है कि पहले आधी सीरीज का, आधी सीरीज का मिडल नंबर, आधी सीरीज का मिडल नंबर, पहले समझ लीजिए इस बात को, आधी सीरीज क्या ये है ना, तो आधी सीरीज का मिडल नंबर दिस वन, इसको मैं क्या बोल सकता हूं, इसको मैं क्यू वन बोलूंगा। तो भैया अब मान लीजिए अगर मुझे पूरे साल का एवरेज निकालना है, मैं एक बिजनेस करता हूं, मुझे अपना एवरेज सेल निकालना है, पूरे ईयर का निकालना है, तो भैया पूरे साल का मुझे मिड, मोड, अ, मीडियन निकालना पड़ेगा। मैं लास्ट क्लास में मीन क्या होता है, मीडियन क्या होता है, दोनों एक ही होता है, बस निकालने के मेथड्स अलग अलग है, इन सभी बातों की चर्चा कर चुका हूं, उसको वीडियोस को देखो तभी आपको बातें पता लगेंगी। मैं आज क्या पढ़ा रहा हूं आपको, क्लियर है, सब चीजें कनेक्टेड है समझने के लिए। अभी तो क्वेश्चन तो दो मिनट में हो जाएगा, एक फॉर्मूला दूंगा, लगाऊंगा, अगर सवाल हो गया, पर उससे सेटिस्फेक्शन आपको नहीं मिलेगी। तो पहले पिछले क्लासेस को आप सही से देखिएगा। तो बच्चे पूरे साल का मेरा सेल्स हर महीने का अपना थोड़ा अलग अलग रहा। मैं औसतन एवरेज सेल जानना चाहता हूं, ऑल ओवर सेल मेरा जो है पूरे साल का एक एवरेज सेल कितना रहा, तो मैं एक तरीके से मीडियन निकाल सकता हूं, मतलब कि मैं अपने सेल्स को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में रख करके मैं उसका बीच वाला नंबर पकड़ लूंगा, तो कहीं ना कहीं वो एवरेज के नियरेस्ट एक नंबर होगा, ठीक है। लेकिन फर्स्ट क्वार्टर का क्यू वन का मतलब क्या हुआ कि मैं आ, मेरे आधे सीरीज के आधे पे आ जाना। पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है आप खुद बताओ, सौ परसेंट का आधा होता है पचास परसेंट, और पच्चीस परसेंट का मतलब होता है पहले पचास परसेंट का भी आधा। बात समझ गए। तो अगर मैं किसी सीरीज को ये है, ठीक है, सौ परसेंट है। तो पहला पच्चीस परसेंट आप पे आ जाओगे ना, पच्चीस परसेंट पे आ जाओगे आप क्यू वन, पचास परसेंट पर आ जाओगे क्यू टू, पचास परसेंट बिल्कुल सही पकड़ा आपने, मीडियन भी कहते हैं इसको। पचहत्तर परसेंट पे आ जाओगे क्यू थ्री, और हंड्रेड परसेंट पर आ जाओगे तो क्यू फोर। ये होता है, हर सीरीज आपका इस तरीके से डिवाइड होता है। तो सीरीज को चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लो, तो जो पहले पार्ट चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करोगे, जो पहला पार्ट्स का आपका एंड वाला सेक्शन होगा, जो फर्स्ट पार्ट का एंड होगा, वो बेसिकली फर्स्ट हाफ हाफ के मिड में होगा, मतलब कि फर्स्ट हाफ के एवरेज को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। क्लियर है? जो आपका Q2 होगा, मतलब क्वार्टाइल टू मींस फिफ्टी परसेंट, तो ये क्या होगा, ये कंप्लीट सीरीज के मिड पे होगा, और मतलब कि ये क्या कह रहा है, ये कंप्लीट सीरीज के एवरेज के नियर बाय कोई नंबर होगा। और अगर क्वार्टाइल थर्ड की मैं बोलूंगा तो सेकंड हाफ सीरीज के एवरेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, किसके, कंप्लीट सीरीज नहीं, सेकंड हाफ सीरीज के एवरेज को रिप्रेजेंट कर रहा है। और आपके पास पे Q4 का मतलब होता है कि सीरीज के लास्ट क्वार्टर का आपके पास में एंड नंबर कौन सा है। तो बेसिकली आपके एग्जाम में Q1 एंड Q3 पूछते हैं, Q2 तो आपका मीडियन ही होता है। तो बच्चे Q1 क्या है, किसी सीरीज को चार इक्वल्स पार्ट में, चाहे सीरीज में आठ नंबर भी हो सकते हैं, पंद्रह भी, सोलह भी, पच्चीस भी, पचास भी, कितने भी नंबर हो सकते हैं, उसको चार बराबर भागों में बांट देना, इसको बोलते हैं quartiles. और हर भाग का अंत वाला नंबर, हर पोर्शन का, हर पार्टीशन का चार फोर इक्वल पार्टीशन में डिवाइड कर देना, उसको क्वार्टाइल बोलते हैं। और हर पार्टीशन का लास्ट वाला नंबर आपका जो है क्वार्टाइल वन होगा, और सेकंड पार्टीशन का क्वार्टाइल टू, थर्ड पार्टीशन का लास्ट नंबर क्वार्टाइल थ्री, और फोर्थ पार्टीशन का लास्ट नंबर आपका क्वार्टाइल फोर होगा। और Q1 रिप्रेजेंट करता है फर्स्ट हाफ सीरीज का एवरेज के नियरेस्ट कोई नंबर, Q2 रिप्रेजेंट करता है कंप्लीट सीरीज का एवरेज के नियरेस्ट कोई नंबर, और Q3 रिप्रेजेंट करता है सेकंड हाफ सीरीज के एवरेज का कोई नंबर। मेरी बात समझे? अगर मैं पहले छह महीने की सेल्स जाना चाहता हूं तो मुझे Q1 निकालना चाहिए एवरेज सेल्स के लिए, क्योंकि मेरा क्या होगा, Q1 फर्स्ट हाफ का मुझे बता देगा। अगर मैं सेकंड सेकंड हाफ ईयर की अगर मैं एवरेज अपने जो है परफॉर्मेंस देखना चाहता हूं तो फिर मुझे Q3 निकालना चाहिए, और पूरे ईयर के मैं एवरेज परफॉर्मेंस जाना चाहता हूं तो मुझे Q2 निकालना चाहिए। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो क्वार्टाइल का बेसिकली अब यहां पर समस्या यह है कि यार ये जो क्वार्टाइल का एड्रेस क्या होगा, मतलब कि मुझे कैसे पता लगेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं नंबर लिख लेता हूं, तीन चार पाँच आठ नौ बारह पंद्रह सत्रह अठारह उन्नीस बीस एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। सही साफ साफ लिखता हूँ, थोड़ा सा आराम से तसल्ली पूर्वक।
तीन चार सात आठ पंद्रह सत्रह इक्कीस तेईस सैंतीस इकतालीस पैंतालीस। अब मान लो मेरे पास एक सीरीज है, है ना, मुझे इसका एवरेज परफॉर्मेंस देखना है तो मुझे मीडियन निकाल लेना चाहिए। एवरेज तो मैं नहीं सिखा रहा हूँ, एवरेज सिखा चुका हूँ तो मैं एवरेज की बात इसलिए नहीं कर रहा हूँ। एवरेज परफॉर्मेंस के लिए आप एवरेज भी निकाल सकते हो, पर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर क्वार्टाइल वगैरह क्या होता है। तो बेसिकली अगर मैं मीडियन निकालूंगा तो पूरी सीरीज का जो है आपके पास में एक परफॉर्मेंस आ जाएगा। लेकिन अगर मुझे फर्स्ट हाफ सीरीज का चाहिए, मतलब क्यू वन चाहिए, तो मुझे क्या चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करूंगा और मुझे क्वार्टाइल चाहिए। अब चार इक्वल पार्ट में मुझे समझ में नहीं आ रहा कि फर्स्ट पार्ट कहाँ तक है, सेकंड पार्ट कहाँ तक है और थर्ड पार्ट कहाँ तक है। तो इसलिए है ना आप क्वार्टाइल के लिए क्या कर सकते हैं, for example size of Q one, size of Q one. तो साइज ऑफ क्यू वन का बेसिकली फॉर्मूला क्या है आपके पास में, इसका फॉर्मूला होगा n plus one divided by four, fourth term. ये एड्रेस पता लगेगा, मतलब कि कहां पर मिलेगा आपको क्यू वन का, क्यू वन कहां मिलेगा, मतलब कि चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया तो चार इक्वल पार्टीशन कर दिया तो फर्स्ट पार्टीशन का एंड कहां पर होगा, वो एड्रेस दे देगा। तो कितने टर्म्स हैं, एन मतलब कितना ऑब्जर्वेशन है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, तो ग्यारह प्लस एक डिवाइडेड बाय फोर, तो बेसिकली क्या हो गया, थर्ड थर्ड टर्म। ठीक है, तो इसका मतलब हो गया कि मेरा Q1 कहां पर मिलेगा, थर्ड टर्म पे मिलेगा। थर्ड टर्म पे क्या है, सेवन है, तो Q1 की वैल्यू क्या होगी, सेवन। इसी तरीके से अगर मैं निकालना चाहता हूं साइज ऑफ Q2, तो Q2 निकालना चाहता हूं तो पहले मेरे को Q1 वाला ही फॉर्मूला अप्लाई होगा, क्या, n plus one divided by fourth term. ठीक है बच्चे, तो size of Q2 fourth term, और यहां पर मेरे पास में n plus one divided by fourth term. तो Q2 निकाल रहा हूं तो टू से मल्टीप्लाई भी करना है, जिससे कि मैं फर्स्ट क्वार्टर को टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये ये सेकंड क्वार्टर पे चला जाएगा। बात समझे कि फर्स्ट क्वार्टर यहां एंड हो रहा है तो टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, क्योंकि हर चारों की चारों इक्वली पार्टीशन है, तो टू से मल्टीप्लाई करने पर ये सेकंड क्वार्टर पे चला जाएगा, सेकंड क्वार्टर का एड्रेस दे देगा। तो Q2 के लिए टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो इसी तरीके से सॉल्व करेंगे, two eleven plus one divided by fourth term, तो क्या हो गया आपके पास में, सिक्स्थ टर्म। और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम मीडियन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मीडियन, क्योंकि ये बीच में ले जाता है आपको, और मीडियन का मतलब होता है मिड नंबर। तो सॉल्व करेंगे, आपका Q2 की वैल्यू क्या होगी, सिक्स पे, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो आपका Q2 क्या हो गया, सेवनटीन हो गया। मैं बात कर रहा हूं इंडिविजुअल सीरीज की। उसी तरीके से मैं यहां पर Q3 निकालता हूं।
यहां पर मैं क्यू थ्री कैलकुलेट कर रहा हूं, तो वही फॉर्मूला रहेगा। पहले फर्स्ट क्वार्टर पे तो आप जाइए, फोर्थ टर्म, पहले आप फर्स्ट क्वार्टर पे जाइए, बट तीन से मल्टीप्लाई कर देना तो थर्ड क्वार्टर पे पहुंच जाओगे। क्लियर है? तो आप सॉल्व करेंगे तो three eleven plus one divided by four term, तो सॉल्व करेंगे बारह चार तीन नौ, नाइन्थ टर्म, तो क्यू थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी? क्यू थ्री की वैल्यू आपके पास में नाइन्थ टर्म का मतलब आपके पास में छः सात आठ नौ, तो क्या आ जाएगा आपके पास में थर्टी सेवन। तो इस तरीके से आप अपना जो है क्वार्टाइल फाइंड करेंगे। तो पहले एड्रेस ले लीजिए आप, size of Q three, Q two, size of Q three की बात कर रहा था मैं, size of Q three. Size of का मतलब पहले एड्रेस ले लीजिए कि साइज ऑफ क्यू वन मतलब कि जो क्यू वन है वो कहां पर मिलेगा, कौन से स्थान पर मिलेगा, कौन से प्लेस पर मिलेगा। मुझे इतना तो मालूम है कि क्वार्टाइल फाइंड कर रहा हूं, चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड, चार इक्वल पार्टीशन हो गया है, बट फर्स्ट पार्टीशन का एंड वाला क्यू वन होता है। तो लेकिन फर्स्ट पार्टीशन का एंड कहाँ है, कौन सा स्थान है, उसको साइज ऑफ quartiles कहते हैं। तो साइज ऑफ quartiles का फॉर्मूला ले, ले लीजिए, उससे आपको मालूम पड़ जाएगा कि भैया आपका क्यू वन कहाँ पर कौन सा स्थान मिलेगा, उस स्थान में जाके जो डेटा है वही आपका क्यू वन है। क्लियर है? तो ये क्या कहता है quartiles के बारे में, the quartiles the value of which divided the given data into four equal parts are called quartiles. Clear है? अब आगे क्या कहता है, like Q one, Q two and Q three होगा आपका। The first quartile Q one also called the lower quartile. तो लोअर क्वार्टाइल किसको कहते हैं? Q one also called the lower quartile is such that the 25% of data falls below it. Similarly, the second and the third quartile are such that the 50% of the data falls below. And Q3, ये Q3 है, Q3 and 75% falls below. Q3, Q3 is the, Q2 is the median. Q2 क्या होता है आपका? मीडियन होता है। अब साइज कैसे निकालेंगे? अगर आप जो है के टर्म का निकालेंगे तो आपको पास में के से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। जैसे कि फर्स्ट का निकाल रहे हैं तो फर्स्ट से मल्टीप्लाई, टू से निकाल रहे हैं तो टू से मल्टीप्लाई, थ्री से निकाल रहे हैं तो थ्री से मल्टीप्लाई। बाकी फर्स्ट क्वार्टाइल का formula N plus one divided by fourth observation आपका लग ही रहा है। अब यहाँ पर आपके पास पे चाहे वो आपका इंडिविजुअल सीरीज हो चाहे वो आपका डिस्क्रीट सीरीज हो, तो साइज ऑफ क्वार्टाइल का फॉर्मूला यही रहेगा। हाँ, कॉन्टिन्यूस सीरीज की अगर मैं बात करता हूं आपके पास में, आता हूं मैं कंटिन्यूस सीरीज में। कंटिन्यूस सीरीज में बस आपके पास में जैसे कि हम मीडियन निकाल रहे थे ना, मीडियन का फॉर्मूला नहीं था हमारे पास में कि L plus N by two, तो यहां पर आपके पास में के बाय फोर होगा, ठीक है, माइनस सी या फिर आप सी एफ कह सकते हैं अपॉन एफ और इंटू आई, जो आपका फॉर्मूला था मीडियन का वही, बट यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू की जगह पर फोर हो जाएगा। कैसे करेंगे मैं अभी एक क्वेश्चन लेकर के बताऊंगा आपको। फिलहाल आप देखेंगे ये, हाँ ये है, the marks obtained by nine students in a test are 25, 20, 15 and 45, 18, 7, 10, 38 and 12. Find the value of Q1, Q3 and, uh, D2, ये डिसाइल्स है एंड परसेंटाइल्स है। तो मैंने डिसाइल एंड परसेंटाइल्स अभी आपको नहीं बताया, आपको निकालना नहीं है, आप बस Q1, Q3 निकाल दीजिए। सीरीज कौन सा है, इंडिविजुअल सीरीज है, तो क्वार्टाइल का कौन सा है, इंडिविजुअल सीरीज है। तो आइए मैं बताता हूँ कैसे करेंगे आप। तो बच्चे फर्स्ट स्टेप आपका क्या है, फर्स्ट स्टेप आपका ये है कि आप इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करें, ठीक है। तो असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग किसी में कर लेना। स्टूडेंट 25, 15, 18, 7, तो सबसे पहले क्या आएगा 7, 7 के बाद आपका क्या आना चाहिए 12, 10, फिर क्या आना चाहिए आपका 12, 12 के बाद आपका 15, फिर आपका 18, 15, 18 के बाद आपके पास में 20, 25, 20, 25 और उसके बाद आपके पास में 25 के बाद 38, देन आपके पास में 45। तो 2 4 6 8 9, 9 हो गया, 9 ऑब्जर्वेशन हो गया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करोगे। चलिए मैं Q1 की बात कर रहा हूं, पहले क्या निकालना है आपको Q1, कैसे निकालेंगे, साइज ऑफ Q1, क्या फॉर्मूला होता है इसका, quartile 1 n plus 1 divided by fourth observation या फोर्थ टर्म। तो सॉल्व करेंगे तो क्या हो गया मेरे पास में 9 plus 1 divided by fourth term, तो क्या हो जाएगा टेन बाय फोर। तो सॉल्व करेंगे आप यहाँ पर टेन बाय फोर को, तो चार दूनी आठ, जीरो चार पंचे बीस, तो two point five fifth term, two point fifth term. Clear है?
अब यहाँ पर आपके पास में Q1 आप कैसे निकालोगे अपना, तो Q1, लेकिन इस बार क्या है कि 2.5 टर्म पे है, सेकंड टर्म पे होता तो मैं पकड़ लेता सेकंड वाला, थर्ड पे होता थर्ड वाला पकड़ लेता, लेकिन ना तो सेकंड है ना तो थर्ड है, 2.5 है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है अपना Q1 कैसे निकालेंगे कि सेकंड टर्म कभी भी पॉइंट में आ जाए तो उसको समझिए, सेकंड टर्म प्लस जो पॉइंट के बाद वाला नंबर है 0.5, जो पॉइंट है 0.5, तो ये किसके बीच में आता है, ये थर्ड और सेकंड के बीच में आता है, तो लिखेंगे third term minus second term. जब भी डेसिमल में आपका जो है प्लेस साइज ऑफ, आप कभी भी साइज डेसिमल में आ जाए तो कैसे करेंगे, पूरा राउंड नंबर आपको ले लिया सेकंड टर्म, उसके बाद प्लस करके डेसिमल जो है पॉइंट फाइव है, पॉइंट टू के बाद कितना है पॉइंट फाइव ले लो, और किसके बीच में स्टैंड करता है, थर्ड और टू के बीच, तो पहले थर्ड फिर उसका सेकंड। अब आपके पास क्यू वन की वैल्यू क्या आएगी, इक्वल्स टू सेकंड टर्म क्या है आपका, सेकंड टर्म आपका दस है, जीरो पॉइंट फाइव तो फिक्स है। चलिए थर्ड टर्म क्या है आपका, थर्ड टर्म आपका बारह है, सेकंड टर्म क्या आपका दस है। आइए सॉल्व करते हैं आप, तो दस प्लस पॉइंट फाइव मतलब आधा, और ये क्या हो जाएगा दो, तो इसका मतलब क्या हुआ दस प्लस एक, तो ये हुआ आपका ग्यारह। तो क्यू वन की वैल्यू कितनी आई आपकी इलेवन। बात समझिए बच्चे। और इसी तरीके से आपको क्या निकालना है यहाँ पर, क्यू थ्री निकालना है आपको। अब क्या निकालना है आपको, क्यू थ्री। तो आइए साइज ऑफ क्यू थ्री क्या फॉर्मूला अप्लाई करोगे, N plus one divided by four and multiply by three, third निकालो टर्म। तो सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा ये आपके पास में छः और डेढ़ आपका साढ़े सात, seven point fifth term solve करेंगे तो उसको। और सेवन पॉइंट फिफ्थ टर्म को कैसे लिखोगे आप क्यू थ्री के लिए, Q three equals to seventh term plus zero point पाँच, और यहाँ पर आप क्या लिखोगे eighth term minus seventh term. तो सॉल्व करोगे तो आपके पास में सेवन्थ टर्म क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, पच्चीस प्लस जीरो पॉइंट पाँच, और आपके पास में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आपका पास में अड़तीस माइनस पच्चीस क्या होगा, तो आपके पास में पाँच और आठ तेरह, ठीक है ना, क्लियर है। पाँच और आठ आपका तेरह, सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा पच्चीस और तेरह का आधा साढ़े छः, सिक्स पॉइंट फाइव, तो कितना हो गया आपका पच्चीस छः इकतीस पॉइंट पाँच, तो इकतीस पॉइंट पाँच आपका क्या हो गया, क्यू थ्री की वैल्यू हो गई। बात समझ गए बच्चे, क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो इस तरीके से आप जो है अपने quartiles को फाइंड कर सकते हो। तो आज मैंने आपको इंडिविजुअल सीरीज में quartiles को कैलकुलेट करना सिखाया है। चलिए पहले आप इसको नोट करें, फिर आगे बात करेंगे।